हेलो मित्रों, आप सभी का हमारे चैनल Smart Edutech में स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो एम एस वर्ड का, उसके अंदर प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर के बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। जो भी साथी नए हो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो। तो फर्स्ट क्वेश्चन, सेव की गई फाइल को ढूँढने और लोड करने के लिए <clears throat> करते हैं। तो ओपन कमांड को सेलेक्ट करके सेव की गई फाइल को ढूंढ के लोड लोड करते हैं। तो किसी भी पुरानी फाइल जो पहले से कंप्यूटर पर सेव है उसको ढूँढने के लिए हम फाइल मेन्यू में जाकर ओपन कमांड को सेलेक्ट करते हैं, जिससे एक ओपन का डायलॉग बॉक्स प्रदर्शित होता है, जिसमें से फाइल को सेलेक्ट करके ओपन पर क्लिक करेंगे, जिससे फाइल ओपन हो जाएगी। शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस ओ के द्वारा तथा स्टैंडर्ड टूल बार के ओपन फोल्डर पर क्लिक करके फाइल खोली जा सकती है। नेक्स्ट, एम एस वर्ड में टेक्स्ट को मिटाया जा सकता है। तो टेक्स्ट को चुनते हुए डिलीट की दबा करके मिटाया जा सकता है। तो एम एस वर्ड में टेक्स्ट को मिटाने के लिए सबसे पहले सेलेक्ट करते हैं, उस पर राइट क्लिक कर प्राप्त शॉर्टकट मेन्यू से डिलीट विकल्प पर क्लिक करते हैं अथवा सेलेक्ट करके कीबोर्ड से डिलीट बटन दबाते हैं। नेक्स्ट है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में निम्नलिखित में से क्या चेंज केस मेन्यू का विकल्प नहीं है? <clears throat> तो टाइटल केस भी होता है, सेंटर केस, सेंटेंस केस भी होता है और लोअर केस भी होता है, शॉर्ट केस नहीं होता। तो हम चेंज केस के द्वारा टाइप किए गए शब्दों के बड़े या छोटे अक्षरों में आवश्यकता अनुसार बदलते हैं। इसमें पांच विकल्प होते हैं, title case, sentence case, lower case, upper case और टॉगल केस। वर्ड रैप की क्या विशेषता है? तो वर्ड रैप के अंदर आवश्यकता होने पर टेक्स्ट को अगली लाइन में स्वतः भेज दिया जाता है। तो वर्ड रैप आवश्यकता होने पर टेक्स्ट को अगली लाइन में स्वतः भेज देता है। नेक्स्ट, एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में काम करते समय माउस को ट्रिपल क्लिक करने पर यह डिफॉल्ट रूप से पूरा पैराग्राफ का चयन करता है। नेक्स्ट, एम एस वर्ड के टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में काम करते समय माउस को ट्रिपल क्लिक करने पर यह डिफॉल्ट रूप से पैराग्राफ चयन करता है। नेक्स्ट हो जाएगा पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में आप क्या करते हैं। तो पहले पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में हम एलाइन टेक्स्ट कर सकते हैं। <clears throat> नेक्स्ट है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में एरियल क्या है? तो एरियल हो जाएगा एक फॉन्ट होता है। नेक्स्ट, एम एम एस वर्ड के सेव एज फीचर से हम क्या करते हैं? तो सेव एज फीचर से खुल, खुली हुई फाइल को अन्य नाम से सेव की जा, जा सकती है। नेक्स्ट है बोल्ड और इटैलिक फॉर्मेटिंग उदाहरण है, तो ये हो जाएंगे टेक्स्ट स्टाइल के उदाहरण हो जाएंगे। नेक्स्ट है सम कॉलम की फॉर्मेटिंग को विषम कॉलम से भिन्न दर्शाने के लिए एम एस वर्ड में किस विकल्प का उपयोग किया जाता है? तो बैंडेड कॉलम का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट, पैराग्राफ के प्रारंभ में दीर्घाक्षर बनाने के लिए एम एस वर्ड में आप इंसर्ट और ड्रॉप कैप का प्रयोग करेंगे। तो <coughs> तो कैपिटल लेटर के लिए इंसर्ट करके ड्रॉप कैप करते हैं। नेक्स्ट, एम एस वर्ड में एफ ट्वेल्व कुंजी का प्रयोग निम्नलिखित में से कौन सा डायलॉग बॉक्स खुलता है? तो सेव एज, एफ ट्वेल्व कुंजी से सेव एज वाला डायलॉग बॉक्स खुलता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एम एस वर्ड 2016 में मेन्यू में नहीं होता है? तो वो फॉर्मूलाज नहीं होते हैं एम एस वर्ड में, बाकी इंसर्ट, रेफरेंस और होम तीनों होते हैं। नेक्स्ट, एम एस वर्ड में इंसर्ट मेन्यू का उपयोग करके निम्नलिखित में से किसे प्रविष्ट नहीं किया जा सकता? तो लाइन स्पेसिंग को इंसर्ट मेन्यू से प्रविष्ट नहीं कर सकते। नेक्स्ट, एम एस वर्ड में पेज की विशेष सामग्री की पृष्ठभूमि में आभासी पाठ सम्मिलित करने के लिए वाटरमार्क का उपयोग किया जाता है। तो वाटरमार्क, वाटरमार्क का उपयोग कब करते हैं? जब पेज की विशेष विशेष सामग्री को पृष्ठभूमि में आभासी पास पार्ट जो गोस्ट टेक्स्ट होता है उसको सम्मिलित करने के लिए वाटरमार्क लगाते हैं। नेक्स्ट, एम एस वर्ड में कौन सा विकल्प एक तालिका में एक सेल को कई सेल्स में विभाजित करता है? तो वो हो जाएगा स्प्लिट सेल्स। आगे next question, M S Word में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प आपको एक तालिका में दो या अधिक सेल्स को सम्मिलित करने की सुविधा देता है? तो वो हो जाएगा मर्ज सेल। जो दो या दो से अधिक सेल होती है उसको कंबाइन कर देता है, उसको मर्ज कर देता है, इसलिए मर्ज सेल होता है जो सेलों को मर्ज करता है। तो मेल मर्ज एम एस वर्ड का कंपोनेंट होता है जिसकी सहायता से आप एक ही मेल को एक ही समय पर अधिक लोगों को भेज सकते हैं। नेक्स्ट है मेल मर्ज घटक है, तो मेल मर्ज एक एम एस वर्ड का घटक है। आगे नेक्स्ट, एम एस वर्ड के उपयोग द्वारा इनमें से कौन सी गतिविधि सबसे उचित प्रकार से की जाती है? तो वो हो जाएगी रिपोर्ट लिखने की गतिविधि उचित प्रकार से की जा सकती है। नेक्स्ट, एम एस वर्ड 2016 में चुने हुए टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए क्या करते हैं? तो चुने हुए टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए होम टैब में जाके कर सकते हैं। नेक्स्ट, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट पर आकार का पूर्व निर्धारित स्वरूपण, फॉर्मेटिंग सेट करने, रंग इत्यादि का प्रयोग करने के लिए आप क्या करेंगे? तो इस स्टाइल का प्रयोग करेंगे। तो thank you guys for watching this. जो भी साथी नए हो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो।